नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कोरोना से रिलेटेड जो भी डेटा होता है उसके बारे में जानेंगे और जो टेस्ट होते हैं उनके बारे में जानेंगे और जो बहुत सारे छोटे-छोटे चीज़ जो कि हम लोग नहीं समझ पाते या फिर रिपोर्ट देखकर नहीं समझ पाते या फिर हमें लगता है कि हमें डॉक्टर से जाकर पूछना चाहिए, जबकि वो बहुत ही छोटा सा चीज़ होता है, अगर हमें मालूम होगा तो हम बहुत सारा जानकारी खुद से ले सकते हैं। तो आज हम लोग दोस्तों उसी के बारे में इस वीडियो को रखेंगे। दोस्तों सबसे पहले RTPCR टेस्ट, क्योंकि ये सब ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये हमें RTPCR के बारे में जानना चाहिए कि ये RTPCR होता क्या है। दोस्तों RTPCR का अगर आप फुल फॉर्म देखें तो reverse transcription polymerase chain reaction होता है। मतलब इसके नाम से ही लग रहा है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। अब ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है कि हम लोग, आप मान लीजिए आप ऐसे देखिए कि एक धागा है, आप उसको अब अगर दो धागे में एक साथ बांधते हैं तो उसको ट्रांसक्रिप्शन कह सकते हैं बायोलॉजी के इस भाषा में। कि अब सोचिए रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन फिर क्या होगा, मतलब कि दो धागा है आप उसको एक में बदल दिए तो उसको रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। तो अब आप बोलेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसक्रिप्शन ये है क्या? दोस्तों हम सभी जानते हैं जो कोरोना वायरस होता है उसमें आरएनए होता है और आरएनए जो होता है वो सिंगल थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर में होता है। तो दोस्तों अब हम हमारे पास जो भी टेक्नोलॉजी है, हम लोग डीएनए को अच्छे से पढ़ पाते हैं आरएनए के मुताबिक। आरएनए अभी हमारे पास उतना पढ़ने लायक नहीं हो पाया है। तो हम लोग क्या करते हैं कि उस डीएनए आरएनए को डीएनए में परिवर्तित करते हैं। मतलब कि एक आरएनए के स्ट्रेन को दो में मिला करके हम लोग बनाते हैं डीएनए, फिर हम लोग उसको देखते हैं। तो दोस्तों इसी को हम लोग कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, मतलब जो कि आरएनए है उसको डीएनए में चेंज कर देते हैं, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। ठीक है। अब दोस्तों हम लोग दूसरी बात करेंगे, ये जो हमारे रिपोर्ट में जब भी हम कोई भी कोविड पॉजिटिव पाया जाता है तो उसमें एक वैल्यू होता है CT value. तो ये CT value क्या होता है और हम लोगों को ये CT value क्या बताता है? तो दोस्तों CT value हमें बताता है कि हमारे शरीर में जो कोविड जो है, मतलब जो वायरस है कोरोना वायरस, वो कितने हद तक फैला हुआ है। अब क्या फैला हुआ है क्या नहीं है ये चीज़ कौन बताएगा? तो ये CT value एक थ्रेशोल्ड वैल्यू को लेकर हम लोग चलते हैं। मतलब जो भी लैब वाले हैं या फिर जो साइंटिस्ट है वो ये बात डिसाइड किए हैं कि 35 तक अगर आपका CT value है तो फिर आपको कोविड है, अगर 35 से ऊपर है तो फिर आपको कोविड नेगेटिव है, मतलब आप पॉजिटिव नहीं है।
तो दोस्तों इसी चीज़ को हम लोग चेक करते हैं। अब क्या करते हैं, अब ये चेक कैसे होता है? तो दोस्तों ये चेक ऐसे होता है जिस तरह हम लोगों ने RTPCR के बारे में बात किया था कि हम लोग उसको जो डीएनए से जो है हम लोग डीएनए को पढ़ना जानते हैं, तो आरएनए को डीएनए में चेंज अप किए थे, तो हम लोग जितने चेन में वो डीएनए का मतलब वो डीएनए फॉर्मेशन जो है जितना चेन लगाए जिसमें कि हमको कोरोना वायरस दिखाई दे दे, तो हम लोग उसको CT value कहते हैं। अब किसी किसी जब कोई बहुत ज़्यादा अगर अफेक्टेड होता है कोविड से तो उनका CT value बहुत ज़्यादा कम होगा, और जो जितना ज़्यादा रिकवरी कर रहे हैं उनका धीरे धीरे CT value बढ़ता जाएगा। तो दोस्तों अब ये तो पक्का हो गया कि जो CT value है ये हमें बता सकता है कि हम रिकवर हो रहे हैं या फिर हम ज़्यादा इफेक्टेड हो रहे हैं। दोस्तों तीसरी बात, अब जो भी कोविड पेशेंट है उनके लिए सबसे ज़रूरी क्या चीज़ होती है कि ये सब ठीक है, अगर हमारे पास ये RTPCR ना रहे, CT value ना रहे, तो हम लोग इनिशियल स्टेट में क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए हमारे पास पल्स मीटर होना ज़रूरी है। हम लोग पल्स मीटर से ऑक्सीजन को नाप सकते हैं। अब ऑक्सीजन को हम लोग मेज़र करके हम हमें क्या मिलेगा? तो दोस्तों ऑक्सीजन को मेज़र करने से हमें ये फ़ायदा मिलता है कि यदि हमें पता चल जाए कि हमारे बॉडी का ऑक्सीजन लेवल गिर रहा है, और गिरता क्यों है, गिरता इसलिए कि हमारा लंग्स कोविड में अफेक्टेड हो जाता है। अब लंग्स ही अगर अफेक्टेड है तो फिर हम लोग सही तरीके से अपने बॉडी में ऑक्सीजन को नहीं पहुंचा पाएंगे, तो ऑक्सीजन लेवल उस वजह से गिरेगा ही। तो हम लोग को अगर देखा, मतलब अगर हम लोग उस पल्स मीटर को अपने उंगली में लगाएं और चेक करें कि क्या कितना हमारा लेवल है ऑक्सीजन, SPO2 level हम लोग मतलब जो ऑक्सीजन जिस चीज़ से हम लोग पता लगाते हैं तो हम लोग बोलते हैं SPO2 level percent. तो यदि वो 94 से 99% तक है तब वो नॉर्मल है। और दोस्तों उसी के साथ साथ एक उसके नीचे एक रीडिंग आता है बीपी, तो बीपी का जो वो रेट है वो 60 से लेकर के 90 तक के बीच में होना चाहिए। अगर आपका ये है तो आप भले ही आपको लग रहा है कि सिम्टम है, आप ये चीज़ चेक कीजिए, उसके बाद ही आप किसी डॉक्टर के पास जाइए कि हाँ मेरा जो है 94 से कम है या फिर बीपी आपका वो कम है, तो फिर हम लोग डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। लेकिन इस तरीके से अगर इससे ऊपर है और अगर हम पैनिक कर जाएंगे तो फिर उससे क्या हो जाता है कि जो जिनको ज़रूरत है वो डॉक्टरी सलाह को नहीं पा पाएंगे। तो हम लोग जो छोटे-छोटे चीज़ों के बारे में हमें जानना चाहिए, इससे क्या होता है कि हमारा एक तो पहले हमारा ही फ़ायदा होता है, ऊपर से अगर आसपास भी लोग कोई जानने वाले हैं तो हम उनको बता भी सकते हैं।
अब दोस्तों जानेंगे कि कोविड में, कोविड होने के वजह से हमारे शरीर में जो प्रॉब्लम आती है तो वो किस वजह से आती है और ये क्यों कहा जाता है कि डायबिटीज़ वालों को ये ज़्यादा मतलब ख़तरनाक हो सकता है ये कोरोना। तो दोस्तों जो हमारे शरीर में जो zinc का लेवल है वो जो है इंसुलिन को बनाने और कम करने में मतलब मदद करता है। अगर इंसुलिन नहीं बन रहा है तो मतलब साफ है क्या कि हमारे शरीर में zinc का लेवल कम हो गया, मतलब डायबिटीज़ है अगर आपके शरीर में तो आपका zinc लेवल कम हो जाता है। अब सेम चीज़ कोविड में भी होता है कि उसमें भी zinc का जो बॉडी में जो zinc का लेवल होता है वो कम हो जाता है। तो दोस्तों हमें इससे बचने के लिए क्या ज़रूरत पड़ेगा कि हमें zinc को कंज्यूम करना पड़ेगा। अब zinc आप कहाँ से ले सकते हैं? तो zinc आप आ, किसी भी अंडे से ले सकते हैं या फिर दाल वाल खाइए तो वो वो सब में आपको इसकी भरपूर मात्रा मिल जाएगी, इससे आप इसको कंपनसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने ये सारी चीज़ों के बारे में बात किया, तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और ये इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।